हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Rajasthan history official YouTube channel पर। तो फ्रेंड्स, आज का हमारा जो टॉपिक रहने वाला है वो IPL 2020 से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, वो इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो आप जो है पटवार, पुलिस जो है रीट, इनमें से अगर कोई भी एग्जाम की सीरियसली तैयारी कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट यूज़फुल है, क्योंकि ये करंट का काफ़ी बड़ा इशू है और यहाँ से आपको एक क्वेश्चन तो डेफिनेटली करंट के पोर्शन में मिलेगा। तो इन जो मैं चालीस क्वेश्चन करवा रहा हूँ, यहाँ से एक क्वेश्चन आपका पक्का होने वाला है। तो प्लीज़ एंड तक वीडियो को जो है अपना हंड्रेड परसेंट ध्यान देकर जो है एंड तक देखिए। फर्स्ट जो नॉर्मल क्वेश्चन होता है ipl का जो फुल फॉर्म आप सभी को पता है, इंडियन प्रीमियर लीग है। उसके बाद अगर आपसे पूछ ले कि ipl की शुरुआत है वो किस वर्ष हुई थी, तो ये दो हज़ार आठ में हुई थी। कब हुई थी? दो हज़ार आठ में। अच्छा, ipl का जो पहला संस्करण दो हज़ार आठ में हुआ था उसमें जो है जीत किसकी हुई थी, अगर ये पूछ ले तो उसमें जो है राजस्थान रॉयल्स की जीत हुई थी। आगे बात करें दो हज़ार आठ का जो ipl का फाइनल मैच है वो किस स्टेडियम में खेला गया था, तो डी वाई जो पाटिल स्टेडियम है मुंबई में, वहाँ पर खेला गया था। आगे क्वेश्चन है ipl जो दो हज़ार बीस का आयोजन है किस देश में किया जा रहा है, तो यूएई में। कहाँ पर? यूएई में। वहीं अगला हमारा क्वेश्चन है ipl जो कि दो हज़ार बीस में ipl का जो है कौन सा संस्करण है वो आयोजित होगा, तो तेरहवां संस्करण है वो आयोजित होगा। अच्छा, अगला हमारा क्वेश्चन है IPL 2020 का मैच कब से कब तक खेला जाएगा, तो ये उन्नीस सितंबर से जो है दस नवंबर दो हज़ार बीस तक जो है इसका आयोजन होगा। अच्छा, आप सभी को पता है ये तो काफ़ी जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि ipl जो दो हज़ार बीस है इसकी जो प्रायोजक कौन सी कंपनी है, तो पहले जो है वीवो थी, उसको जो है हटाकर जो है अभी ड्रीम इलेवन ने जो है ये दो सौ बाईस करोड़ रुपये में जो है खरीद लिया टेंडर। अच्छा, ड्रीम इलेवन के वर्तमान में ब्रांड एम्बेसडर आपको पता होने चाहिए महेंद्र सिंह धोनी है। अगला हमारा क्वेश्चन है ड्रीम इलेवन है वो किस तरह की कंपनी है, तो ये ऑनलाइन गेमिंग प्लेटफॉर्म है, आप सभी को पता है। अच्छा, ड्रीम इलेवन का जो हेडक्वार्टर अगर आपसे पूछ ले तो ये बम्बई में है। कहाँ पर है? बम्बई में। और वहीं अगला हमारा क्वेश्चन है कि ड्रीम इलेवन के जो है संस्थापक कौन थे, तो जो है हर्ष जैन और जो है भावित पटेल, ये दोनों जो है इसके संस्थापक है किसके? ड्रीम इलेवन के। वहीं अगला हमारा क्वेश्चन है IPL 2020 में कितनी टीमें जो है हिस्सा ले रही है, तो आठ टीमें, ध्यान रखेंगे आप। अगला हमारा क्वेश्चन है यूएई किस महाद्वीप में स्थित है, तो एशिया महाद्वीप में स्थित है। अच्छा, अगला हमारा क्वेश्चन है यूएई की राजधानी कहाँ है, तो अबू धाबी में। कहाँ पर है? अबू धाबी में। और यूएई की मुद्रा अगर आपसे पूछ ले तो दिरहम है, क्योंकि यूएई में जो है ipl होने वाला है तो इस देश से संबंधित क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है। अच्छा, यूएई की जो है राष्ट्रपति है वो कौन है, तो खलीफा बिन जायद नाहयान। आगे बात करें यूएई के प्रधानमंत्री के बारे में, तो ये है मोहम्मद बिन जो है रशीद उल मखतूम, मोहम्मद बिन रशीद उल मखतूम। अगला हमारा क्वेश्चन है, भारत में ipl है कौन सी जो है संस्था आयोजित करवाती है? तो बीसीसीआई, ध्यान रखेंगे। बीसीसीआई का अगर आपसे फुल फॉर्म पूछ ले तो board of control for cricket in India. BCCI की स्थापना इंडिया में जो अगर आपसे पूछ ले कब हुई तो 1928 में हुई। वहीं बीसीसीआई का हेडक्वार्टर और जो है ड्रीम इलेवन, इन दोनों का हेडक्वार्टर बम्बई में, ध्यान रखेंगे आप। बात करें बीसीसीआई के अध्यक्ष कौन है वर्तमान में तो ये सौरव गांगुली है। कौन से गांगुली है? सौरव गांगुली है। वहीं बात करें बीसीसीआई के जो है सेक्रेटरी कौन है तो जय शाह है। कौन से शाह है? जय शाह। वहीं बात करें ipl में ऑरेंज कैप क्यों हटा दिया गया है तो सर्वाधिक रन बनाने वाले जो है खिलाड़ी को जो है हटा नहीं दिया जाता है, ये दिया जाता है। ipl में ऑरेंज का कैप है वो क्यों दिया जाता है तो ipl में जो सर्वाधिक जो है बैट्समैन रन बनाता है उसे जो है ऑरेंज कैप दिया जाता है। वहीं बात करें पर्पल कैप है वो जो है क्यों दिया जाता है तो ये सर्वाधिक विकेट लेने वाले गेंदबाज को जो है पर्पल कैप से जो है सम्मानित किया जाता है। आगे बात करें ipl में जो है सौ मैच जीतने वाली पहली टीम कौन सी है तो ये मुंबई इंडियंस है ipl में सौ मैच जीतने वाली। वहीं बात करें ipl में सौ मैच जीतने वाले कप्तान कौन बने हैं तो ये महेंद्र सिंह धोनी बने हैं। कौन बने हैं? महेंद्र सिंह धोनी। अच्छा, ipl में तीन सौ छक्के लगाने वाले बल्लेबाज कौन बने हैं तो ये क्रिस गेल जो कि वेस्ट इंडीज़ की आप सभी को पता है। अच्छा, ipl टीम जो कि दिल्ली डेयर डेविल्स के जो है नया नाम क्या हो गया तो ये दिल्ली कैपिटल हो गया है। तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आ रहा है तो please like share and subscribe करके बेल आइकन प्रेस जरूर कर दीजिएगा। और बाकी आपको इसकी जो है पीडीएफ है वो हमारे जो है टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी। और अगर आप जो स्पेशली राजस्थान के स्टूडेंट है तो आपको राजस्थान जिला दर्शन पढ़ना पड़ेगा। तो तैंतीस जिलों की जो है हमारे यहाँ पर एक संपूर्ण प्ले लिस्ट आपको इस चैनल पर मिल जाएगी, तो वहाँ पर विजिट करके आप संपूर्ण जिला दर्शन भी अपना कवर कर सकते हैं। वहीं आपको कोई भी Gk से रिलेटेड जो है बुक्स जो है लेनी है, लेकिन आपको कन्फ्यूज़न हो रहा है कि किस कोर्स के लिए कौन सी बुक है वो बेस्ट रहेगी, तो उसकी जो है लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। अच्छा, अगला हमारा क्वेश्चन है किस टीम ने जो है ipl में सर्वाधिक बार जो है जीत हासिल की है तो मुंबई इंडियंस ने, ध्यान रखना चार बार जो है अपने नाम किया है ipl. आगे बात करें IPL 2019 की विजेता टीम कौन थी तो मुंबई इंडियंस थी। और मुंबई इंडियंस के मालिक कौन हैं तो मुकेश अंबानी और नीता अंबानी, ध्यान रखना। वहीं बात करें मुंबई इंडियंस के कप्तान कौन थे तो रोहित शर्मा है। आगे बात करें चेन्नई सुपर किंग टीम के मालिक कौन है तो ये है एन श्रीनिवासन। कौन है चेन्नई सुपर किंग के मालिक? एन श्रीनिवासन। वहीं बात करें IPL 2019 का फाइनल मैच किस टीम के साथ खेला गया तो चेन्नई सुपर किंग और मुंबई इंडियंस के मध्य। वहीं बात करें IPL 2019 का फाइनल मैच है वो किस स्टेडियम में खेला गया था तो ये राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम है हैदराबाद में, वहाँ पर जो है खेला गया था। आगे बात करें ipl 2019 में किस खिलाड़ी को जो है मैन ऑफ द मैच घोषित किया गया था? तो ये जो है जसप्रीत बुमराह को किया गया। तो, तो फ्रेंड्स वीडियो आपको अगर पसंद आया है तो कमेंट करके बताइए आपको कैसा लगा, और कोई भी सवाल या सुझाव है तो मुझे भेज कमेंट बॉक्स में लिखकर भेज सकते हैं। और प्लीज़ इस चैनल को अभी जो है सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दो। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।